तो हेलो दोस्तों वैष्णवी फार्म के तरफ से आज हम आए हैं पुरान Sharma Dairy farm. हमारे निजी दोस्त हैं छोटन जी, एक दो सालों से हमारे करीबी रहे हैं। एक दो वीडियो भी इनका हमारा साथ में बना है और इनके साथ जो हमारा कनेक्शन है वो इसलिए जुड़ा है कि इन्होंने नेचर मतलब प्राकृतिक चीज़ों के प्रति रुझान दिखाया था। एक समय हमें दिखा कि हमारे आसपास में एक ऐसे फार्मर थे जो काफ़ी गायों को मैनेज कर रहे थे और जो है बिहार के अंदर, अरवल के अंदर इस काम को जहाँ लोग छोड़ के भाग रहे थे वहाँ पे ये काम को कर रहे थे। अच्छा, हम आपसे पूछना चाहते हैं, मान लीजिए कि आ, अगर सभी लोग ऐसे अगर दूध उत्पादन के प्रति जो आ, इस बिजनेस के प्रति नकारात्मक रुख जैसे उत्पन्न हो रहा है तो आपूर्ति कहाँ से होगा, आपूर्ति कैसे होगा, ये हमें बताइए कि मतलब अस्सी से सौ प्रकार के दूध का मतलब प्रोडक्ट बनता है, मिठाई, खोवा, पनीर, जो भी है, बीस पच्चीस प्रकार का, तो चॉकलेट तक के दूधे से बनता है।
दूध का रेट बढ़ जाएगा तब आपूर्ति बढ़ जाएगा। हम्म हम्म। सुधा में है अड़तालीस रुपये रेट हमनी के दूध कोई लेगा तब मिलेगा।
हाँ। हम्म हाँ।
हमनी के दूध तीस रुपये लेगा उनतीस रुपये लेगा।
तो ये उनतीस रुपये।
हाँ।
तो ये हमको बताइए आप, मान लीजिए कल के गए सारा किसान अगर फार्मिंग छोड़ देगा, अगर पीछे हट जाएगा, तो दूध का जो आपूर्ति है हर आदमी को कम से कम सुबह से लेकर शाम तक मिला करके एक बार दूध का आइटम खाना पड़ता है।
हम्म।
जैसे कोई चाय पी लिया, कोई खोए खा लिया, कोई दहिए खाता है, कोई पनीरे खाता है, कोई आइसक्रीमें खा रहा है।
हाँ हाँ।
हमारा कहने का मतलब ये है कि आम किसान, जनसंख्या इतना ज़्यादा है और गौ पालन बिल्कुल कम हो जाएगा तो जो प्रोडक्शन है, जो भारत में, इंडिया में या बिहार में, अपना अरवल में भी जो प्रोडक्शन है वो क्षमता घटता चला जाएगा।
सही है।
तो फिर इसके प्रति क्या आपका कहना है कि कैसे?
दूध का रेट बढ़ जाएगा तब सब सही हो जाएगा।
तो दूध का रेट तो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा फिर जब गाय पालना कम हो जाएगा लोग।
हाँ।
हाँ।
तब आदमी पालने लगेगा गाय ज़्यादा।
अच्छा अच्छा, इसमें मुख्यतः आपको, आप कितने साल से इस काम को मतलब कर रहे हैं?
दो हज़ार तेरह से।
2013 से, करीब करीब आपको आठ नौ साल का अनुभव है।
हाँ।
आपको मुख्यतः क्या परेशानी आया जो सबसे ज़्यादा आपको दिक्कत आया इस काम में?
परेशानी सबसे ज़्यादा है आदमी के।
लेबर का प्रॉब्लम है, लेबर के साथ साथ बीमारी से संबंधित।
हाँ। ना बीमारी तो है कोई के सारा हो गल कोई के थनैल हो गल।
अच्छा, ये हमको बताइए, आप तो जागरूक पशुपालक रहे हैं बिहार से, हमें लगता है अरवल में हमारे एरिया में जागरूक पशुपालक थे जो सबसे निजी और क्लोज है नज़दीक में।
हम्म हम्म।
हम आपसे ये चीज़ पूछना चाह रहे हैं कि आप तो सबसे जागरूक हैं, आपने गायों का वैक्सीनेशन कराया था कभी?
हाँ होबे होबे किया है।
टीकाकरण हर साल टीकाकरण आप अपनी गाय को करवा देते हैं तो टीकाकरण क्या काम नहीं करता है कि सर्रा हो जाता है?
हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ। ना टीका सारा के टीका थोड़ी दिया है।
सर्रा का नहीं मतलब जो एफएमडी होता है नहीं हुआ।
नहीं नहीं वो सब नहीं हुआ है। नहीं।
और एफएमडी के अलावा कौन सा रोग है जो ज़्यादा प्रभावित करता है गाय को?
ज़्यादा थनैले से है दिक्कत।
थनैला, मेस्टाइटिस।
हाँ। हाँ।
तो ये तो नेचुरल प्रोसेस है, शायद ठीक हो जाता है,
नहीं बहुत कम के ठीक होता है।
बहुत कम के।
हाँ।
अच्छा, तो आपका हेल्प के लिए डॉक्टर साहब भी हैं आपके अगल बगल जो आपने, तो उनसे आपने कितना, अच्छा उतना आप नहीं कर लेते।
हाँ हाँ है। वो तो अपने हम कर लेते हैं उतना तो।
अच्छा, सबसे ज़्यादा अगर मेस्टाइटिस में मेरा जो अनुभव है, खुद का जो पर्सनल जानकारी है, एक गाय थी हमारा, हम जहाँ ड्यूटी करते हैं वहाँ पे वो जो गाय को थनैला हो करके उसका दूध भी बंद हो गया था, बिल्कुल कम आ रहा था।
हम्म हम्म।
तो हमने क्या शुरू किया उसको, सबसे पहले हमने उसको क्या किया, नींबू, इसका सबसे कारगर जो इलाज है,
हम्म हम्म नींबू नींबू हरा मिर्चाई ऐसे।
100 ग्राम, 100 से 200 ग्राम नींबू काटिए एक टाइम और काट के समूचे खिला दीजिए।
हम्म हम्म। हाँ।
और नींबू के साथ क्या है, एलोवेरा, हल्दी और चूना का लेप बना के लगाना है। शायद आप सारा प्रोसेस जानते होंगे क्योंकि काफ़ी दिनों से आप इस सेक्टर में काम कर रहे हैं। तो हम्म हम्म
ठीक होने वाला का हो जाता है लेकिन नहीं ठीक होने वाला के कुछ भी दीजिए तो नहीं ठीक होगा।
पेनिसिलिन अथिया भी चढ़ा देते हैं छन्नियों में।
बहुत सब सब दिए हैं।
अच्छा, तो काफ़ी जानकार हैं, हमारे दोस्त हैं और 10 साल का मोटा मोटी अनुभव रखे हैं। अच्छा, हमको ये बताइए कि बिहार के अंदर, बिहार के अंदर फार्मिंग में जो आ, नस्ल सुधार, ब्रीडिंग बोलते हैं, वो कितना आवश्यक है?
ले यार। हम्म। नस्ल सुधार के आवश्यक है तो यहाँ सीमेंट सब कोई संस्था वाला देता है तो कहाँ से नस्ल सुधारेगा?
अच्छा, सीमेंट सस्ता वाला देता है।
हाँ।
अच्छा, सीमेंट सस्ता वाला देता है तो नस्ल सुधार नहीं हो पाएगा।
हम्म अभी हाल फ़िलहाल में अरुण भी आयल थे तो वही सबके बोले सीमेंट वाला के कि ए आई वाला के कि अच्छा सीमेंट दो।
हम्म हम्म हम्म
तो वो सब सोचेगा कि कम पैसा में लें या कम पैसा में दे के।
तो नस्ल सुधार होने मतलब गड़बड़ी कहाँ किसान से हो रहा है या एआई होल्ड एआई वर्कर से हो रहा है?
किसान से भी होता है, किसान भी चाहता है कि सही बाले रहे, चमोकन न होए तो ई न होए ऊ न होए। इच्छुक किसान नहीं है, जानवर पर इच्छुक किसान है ये न है।
मतलब अच्छा, तो इसका दूध प्रतिशत पर फिर भारी प्रभाव डालेगा ही तो अगर ब्रीडिंग अच्छा नहीं हुआ।
हम्म हम्म हम्म।
अच्छा, मुख्यतः जो है अगर फार्मिंग करना है किसी को तो चार पांच तथ्यों को ध्यान में रखा जाना चाहिए। अगर ब्रीडिंग हो गया, नस्ल सुधार हो गया, फीडिंग मतलब खान पान हो गया, मैनेजमेंट रख रखाव बोलते हैं, प्रबंधन, और
दूध से आमदनी होने लगेगा तो सब सुधर जाएगा और दूध से आमदनी नहीं है तो क्या सुधरेगा?
हम्म। अच्छा अगर आमदनी नहीं होगा तो ये सब कोई सुधार नहीं होगा।
नहीं नहीं सुधरेगा कोई चीज़ से ना।
गौ सेवा के लेकर के भी नहीं होगा।
ना ना गौ सेवा कई आदमी माए बाप के तो सेवे न करी थे कोई।
<laughs> तो देख सकते हैं ये जो जेन्युइन बात कुछ बोल रहे हैं, लेकिन ये हमें बताइए पिछले 20 साल में 2000 ईस्वी से 2021वीं सदी में हैं हम लोग, तो 2000 के 20 साल का जो परिवर्तन का जो दौर रहा है भारत में, बिहार में या अपना एरिया में, आपको कहाँ तक लगता है कि गायों में सुधार या फ़ार्मिंग में सुधार आया है?
है ना बात है? हम्म। दूध के रेट सही हो जाएगा तो सब सुधरेगा ना तो कोई सुधार न है।
अच्छा, इनका कहना हम एक ही चीज़ पर अड़े हैं और जायज़ है इनका कहना कि अगर दूध का रेट कितना चाहिए अगर किसान को कम से कम,
कम से कम चालीस रुपया। अनाज सब सुधा दाना महँगा डेयरी में सुधा दाना था आठ सौ नौ सौ एक हज़ार आज बारह सौ के मिल रहा है।
तो कोऑपरेटिव के चंगुल में आप मतलब फंसे हुए हैं।
हाँ।
तो जितने जो कोऑपरेटिव वाले हैं,
तो दूध ना न लेगा दूसरा जगह दूधे ना हमनी के सेलिंग होगा।
अच्छा दूधे सेल नहीं होगा। अगर खुद का आप अपना फार्म पे ही अरेंजमेंट कर दे अगर दूध सेलिंग का, तो प्रोडक्ट बना ले तो
नहीं ना होगा प्रोडक्ट देहात में के लेगा?
अब सेलिंग नहीं करवा सकते हैं
अब शहर में एक आदमी से न होगा आप दस आदमी मिल के करेगा तब होगा।
दस आदमी मिलके। कहने का मतलब इनका जायज़ है कि आज के
एक आदमी कौची कौची करत छेना बेचत कि काला जामुन बेचत कि खोआ बेचत।
आज के दुनिया में आज के दुनिया में इनका भी कहना जायज़ है क्योंकि एक इंसान थोड़ा सा स्ट्रगल करने लगता है, गाय से रिलेटेड है तो। लेकिन अगर थोड़ा हमको ऐसा महसूस होता है कि अगर कोऑपरेटिव के चंगुल में इसी तरह रहें तो किसान का जो मुख्य आमदनी है वो जो है कंपनियां खा जाती है।
हाँ।
तो जैसे किसान से तीस रुपये दूध लिया और वो ले जाके सत्तर रुपये बेच दिया, वो सत्तर रुपये बेच दिया, तो उसमें जैसे पनीर एस एन एफ होता है और फैट मतलब घी होता है, तो दोनों का अलग पेस्चराइज करके वो निकाल लेते हैं, तो उनका पनीर भी बिक जाता है और घी भी बिक जाता है।
हाँ। उनतीसो अट्ठाईस के गाय के। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो एक ही चीज़ से दो दो प्रोडक्ट बना रहे हैं। और जनता जितना मेहनत करके या जो किसान है वो गाय पालता है, दूध निकालता है, खिलाता है, चारा लाता है, और जो जब पैसा कमाने का मेन टाइम आता है तो कोऑपरेटिव खा जा रहा है।
हम्म हम्म।
तो इसमें कैसे बदलाव आएगा, कैसे बदलाव आएगा?
इसके अलावा है ना है कोई।
कोई किसान यूनियन अपना दो चार बना करके दस आदमी।
हाँ दस आदमी रहेगा तब ना कोई दुकानें खोल दिया कोई खोए बना रहा है कोई घी बना रहा है कोई कुछ बना रहा है तब ना होगा।
अच्छा, देखिए इनका कहना कुछ सही है। तो अब आते हैं आपके पास क्या आज के डेट में अवेलेबल है। आप फ़ार्मिंग से खुश नहीं हैं या हैं, ये बताइए। गाय पालन से आपका क्या स्वेच्छा से जो स्वतंत्रता से आप बोलिएगा, आपको क्या इच्छा लगता है कि गाय पालन के प्रति अगर हम्म।
इच्छा सब ठीक है दूध का रेट सही हो जाए आदमी मिल जाए। आद दूध का रेटे न है तो आदमी के आदमी देगा तीन हज़ार चार हज़ार के मंथली तो नहीं रहेगा। आदमी को चाहिए दस हज़ार बारह हज़ार में आदमी मिलेगा।
अच्छा,
तो पैसा उतना रहेगा तब ना किसान देगा।
सही बात है।
तो आप समझ सकते हैं इसमें बिहार गवर्नमेंट या फिर आम लोगों का भी कोऑपरेटिव वाले बहुत पैसा खा जाते हैं किसानों का दूध के द्वारा। तो इसमें सुधार होना चाहिए, इनका कहना यही है।
हाँ।
और कई बार हम इस बात को उठाए हैं दो चार बार वीडियो के माध्यम से, और देखिए कभी न कभी बदलाव इसमें जल्द आने वाला है। अ, <clears throat> तो ये बताइए कि ये कौन सी ब्रीड की गाय है ये? ये तो जर्सी से क्रॉस है,
फ्रीजियन था। नस कुछ सही बाल के है दस बीस पर।
ये साहिवाल से फ्रीजियन में कन्वर्ट है।
हाँ।
अच्छा, कै महीना का बछिया ये हो गया?
इसकी माँ था फ्रीजियन सही बाल क्रॉस। हो ही गया ग्यारह महीना का।
ग्यारह महीना का हो गया, मतलब बिल्कुल पाल खाने के लिए तैयार है।
हाँ।
तो अभी आप हिट में आई है या नहीं?
नहीं नहीं नहीं।
नहीं आई है। का आपका प्लान है एक दो महीना में हिट में आ जाएगी?
हाँ हाँ आ ही जाएगी एक दो महीने में।
अगर ये बारह महीना में पाल खा जाएगा तब तो किसान को बहुत फ़ायदा मिलेगा।
हम्म।
अगर ऐसे ही बछिया जो होती है अठारह महीना बीस महीना तक के गाभिन होती है तो किसान को लॉस हो जाता है।
हम्म।
तो ये कैसे कंट्रोल होगा जो टाइमिंग का जो फ़र्क पड़ता है?
मिनरल मिलेगा तब ठीक रहेगा दाना मिनरल मिलेगा तब ठीक रहेगा।
अच्छा, दाना के साथ मिनरल देना अति आवश्यक है, तब इस तरह की बछिया जल्दी तैयार होगी।
हाँ।
ये बात ये बोल रहे हैं, आप लोग समझ सकते हैं। अच्छा, <clears throat> ये बछिया का माए मर गई, कितना लीटर दूध देती थी?
हाँ मर गई। बारह लीटर एक टाइम।
अच्छा, बारह लीटर एक टाइम देता था। तो ये बहुत अच्छा ब्रीड का था।
हाँ।
तो आपने ब्रीड पे काफ़ी काम किया है, हैं? है ना?
हाँ ब्रीड तो अच्छे अच्छे गा रहा था अब आदमी के चलते जानवर भी कम गया है।
तो नस्ल सुधार में अब बारह दूना चौबीस लीटर दूध अगर एक गाय दे और चालीस रुपए के हिसाब से बिक जाए तो चालीस दहा के चार दूना आठ सौ, एक हज़ार रुपये का दूध एक गाय दे रहा है।
तो फिर तो गाय आ जाएगा आठ लीटर छः लीटर चार लीटर फिर तो
तो अगर वो नीचे आता है तो थोड़ा फैट परसेंटेज भी बढ़ जाएगा।
ना फैट कितना बढ़ेगा एक दो रुपया बड़ी बढ़ेगा तो।
तो डेयरी सेक्टर छोड़ के बेचिए फिर उसमें आपका अगर उतना
कहाँ बिकेगा के लेगा दूध?
अच्छा, तो परेशानी इनके पास जो है कई प्रकार का है, तो जनता बताएगा कि क्या करना चाहिए इनको आगे। तो अच्छा, ये बछिया बोलिए कैसे है ये, क्या इसका स्थिति है? इसका ये भी दूध लगता बचपन से पिया नहीं, मतलब थोड़ा है, थोड़ा सा लग रहा है अथी जैसा।
नहीं।
इसमें क्या इसका सुधार कैसे आप, इसका जब गाय का माए कब मर गई इसकी बच्चिया का?
ये तो एक ही दिन में मर गई।
एक के दिन बाद इस बच्चिया का माया मर चुका है। काफ़ी मेहनत इनको करना पड़ा होगा संभालने के लिए।
हम्म।
इसको दूध दाध कैसे काड़ी से पिलाते थे, बोतल से?
एक ही दिन बचा था। न नेपुल से बोतल से नेपुल से।
इसको बोतल से दूध पिलाया गया है तभी बचा है। और ब्रीड बहुत अच्छा लग रहा है, शानदार ब्रीड का गाय है ये।
हम्म, है ये है।
हाँ, तो क्या कहना चाह रहे हैं कि मतलब नया जनरेशन जो है जो रहेगा उसी को रखना है, बैक वाले को हटाते जाना है,
हाँ खराब जानवर के हटा देना है अच्छा अच्छा रखना है।
खराब जानवर के हटा देना है। अच्छा, ये काड़ी जो है एकदम मुर्रा बहुत ज़्यादा परसेंटेज में आया है, ये देखने योग्य काड़ी है। एक, एक, वो एक और था इसके जैसा, वो का हुआ कितना में बेचे?
वो तो बेच दिए।
वो अभी याद उतना है इतना।
अच्छा याद नहीं है। ये देख सकते हैं, एक बार थोड़ा सा आगे आते हैं ना अब। आओ, <clears throat> देखिए इसका नस्ल बहुत ज़बरदस्त है। चेहरा मोहरा या बॉडी स्ट्रक्चर एकदम बिल्कुल मुर्रा का है, हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकते हैं, हरियाणा पंजाब में इससे भी डेवलप नस्ल की शायद रहता है, तो ये नहीं कह सकते, लेकिन हमारे एरिया में ये अच्छा है।
हाँ है यह है पंजाब में। हाँ।
हमारे एरिया में मतलब एरिया के हिसाब से अरवल जो डिस्ट्रिक्ट है उसके हिसाब से कुछ परसेंटेज एक आध दो कहीं होगा।
हाँ।
तो मुझे बड़ा पसंद आया था इनका बच्चे जो काड़ी है। देखिए भैंस के रूप में गाभिन है, गाभिन है जी, दो महीना गाभिन होके हुआ है।
है। दो महीना हुआ है सीमेंट।
टोटल इसका उम्र कितना हो गया?
दो साल।
दो साल का हो गया।
हाँ।
तो गाय जो है बारह महीना और भैंस चौबीस महीना या अठारह महीना?
हाँ हाँ काली बीस महीना ना बीस महीना से कम में नहीं भरती है काली सीमेंट।
अच्छा बीस महीना। तो ये सीक्रेट बातें हैं, कभी कभी देखिए ऐसी आ जाता है तो पता चल जाता है किसान को कि मतलब कौन सी चीज़ कब मतलब गाभिन होगा, कितना महीना। अच्छा भैंस का बियाने का टाइम कितना होता है, कितना महीना लेती है?
दस महीना दस दिन।
दस महीना दस दिन। और गाय का नौ महीना नौ दिन।
नौ महीना नौ दिन।
देखिए ये सब पॉइंट सीखना पड़ेगा, अब हर किसी को जो जानकारी में होना चाहिए। अच्छा गर्म होने का क्या आती है?
आवाज़ है। मिनरले से गर्म हो जाता है।
मिनरल पर ध्यान देना है तब ऐसा तैयार होगा, इशारा जो ऐसी है।
हाँ। हाँ।
तो ये था दोस्त, इनके साथ हमारा एक छोटा सा बातचीत। पार्ट टू आपको दिखाएंगे। धन्यवाद।